हेलो एवरीवन, आपको आज मैं BRANCHACCOUNT के मेथड्स करवा रहा हूँ और ये मेथड जो हैं डिपेंडेंट ब्रांच के हैं। उसके अंदर चार मेथड्स आते हैं। तो कुछ स्टूडेंट्स की क्वेरीज आई थी कि सर प्लीज़ मेथड्स को इन ब्रीफ एक्सप्लेन किया जाए। तो उसमें जो मेथड है आपका वो पहला मेथड है डेटर्स और डायरेक्ट मेथड। डेटर्स और डायरेक्ट मेथड के अंदर क्या रहता है कि हेड ऑफिस जो है सिर्फ एक ही अकाउंट ओपन करता है जिसका नाम होता है BRANCHACCOUNT। BRANCHACCOUNT का जो नेचर है वो कम्बिनेशन है दो अकाउंट्स का, रियल और नॉमिनल अकाउंट। ये आपने पढ़े होंगे, तीन टाइप के अकाउंट होते हैं, रियल, नॉमिनल, पर्सनल अकाउंट। तो BRANCHACCOUNT जो है दो टाइप में है, रियल नॉमिनल अकाउंट है। अब वो क्यों है? क्योंकि BRANCHACCOUNT के अंदर आपको प्रॉफिट के बारे में भी पता लगता है और लॉस के बारे में भी पता लगता है। दूसरा, आपको BRANCHACCOUNT के अंदर जो काम हो रहा है उसकी असेट्स और लाइबिलिटीज़ की पोजीशन क्या है उसके बारे में भी पता लगता है। अगर आपकी क्रेडिट साइड ज़्यादा है तो आपको प्रॉफिट होगा, डेबिट साइड ज़्यादा है तो आपको वहाँ पर लॉस होगा। तो इसलिए डायरेक्ट मेथड जो यहाँ पर आपको बताया गया, जो डेटर्स मेथड है, इसमें सिर्फ एक ही अकाउंट ओपन किया जाता है जिसका नाम है BRANCHACCOUNT। तो अब BRANCHACCOUNT कैसे बनता है वो आपको क्लियर होगा। मैं जस्ट ब्रीफ कर रहा हूँ कि इन चारों मेथड्स में डिफरेंस क्या है। तो इस मेथड के अंदर जस्ट एक अकाउंट जिसका नाम है BRANCHACCOUNT हम ओपन करते हैं। तो अगर आपको ये मेथड अच्छे से आ जाएगा तो बाकी मेथड्स आप बड़े आराम से कर लेंगे। तो बाकी मेथड्स में और इसमें जस्ट करना क्या है, आपने सिर्फ एक BRANCHACCOUNT आपको बनाना आना चाहिए। उसके बाद आप बाकी अकाउंट बड़े आराम से क्लियर कर सकते हैं, क्योंकि बाकी अकाउंट्स का जो आंसर है वो आपके BRANCHACCOUNT से मैच होना चाहिए, तो आपका आंसर इसका अंदर सही है, अगर मैच नहीं होता वो गलत है। तो डेटर अकाउंट मैंने आपको समझा दिया, डायरेक्ट मेथड में सिर्फ एक अकाउंट बनाया जाता है। उसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो आता है आपका फाइनल अकाउंट मेथड। अब देखिए जो फाइनल अकाउंट मेथड है इसके अंदर आपको इसके नाम से ही क्लियर होगा कि आपको फाइनल अकाउंट जो है वो यहाँ पर प्रिपेयर करना है। अब जो फाइनल अकाउंट प्रिपेयर करना है वो जस्ट आपने उसी तरीके से प्रिपेयर करना है जैसे अभी तक आप करते आए हैं। तो इसके अंदर क्या बनता है, इसमें बनता है branch trading and profit and loss account. तो इसमें आपने काम क्या करना है, जैसे आपने trading profit and loss account सीखा हुआ है उसी तरीके से आपने इसमें वही काम करना है। डेबिट साइड में वही आपके ओपनिंग स्टॉक आएंगे, जो भी गुड्स आपके जाते हैं उस तरीके से ही काम करेंगे। तो जस्ट इसमें ट्रेडिंग अकाउंट बनाया जाता है और यहाँ पे ट्रेडिंग अकाउंट में ध्यान ये रखना है कि जो भी आइटम्स हैं वो आपकी कॉस्ट पे रिकॉर्ड की जाती है। अब देखिए डिफरेंस अब फाइनल अकाउंट में ये है कि यहाँ पर आप BRANCHACCOUNT नहीं बना रहे, यहाँ पे trading profit and loss account आप प्रिपेयर करेंगे और जो trading profit and loss account का जो प्रॉफिट निकल के आएगा लास्ट में, ठीक है, वो प्रॉफिट और जो आपके BRANCHACCOUNT का प्रॉफिट रहेगा वो दोनों का आंसर सेम होना चाहिए। अगर आंसर सेम आता है तो मीन्स आपका ये अकाउंट भी ठीक है, मतलब चेक क्रॉस चेक आप कर सकते हैं। मान लीजिए आपको ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस अच्छे से नहीं आता है तो आप BRANCHACCOUNT बना लीजिए, पहला मेथड अप्लाई कर लीजिए।
उस केस में क्या होगा कि आपका trading profit and loss account prepare करें, उसका आंसर आप BRANCH ACCOUNT अपने वर्किंग नोट में BRANCH ACCOUNT भी बना लीजिए डायरेक्ट मेथड के अंडर। अब उसका जो नेट प्रॉफिट है और आपके ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस का जो नेट प्रॉफिट है वो सेम आ जाता है, तो इसका मतलब आपका आंसर जो वहाँ पर है वो ठीक है। तो ये तरीका भी आप यहाँ पर अपना सकते हैं। तो trading profit and loss method में जस्ट आपने एक ही अकाउंट बनाना होता है, क्रॉस चेक करना है तो आप वर्किंग नोट में BRANCH ACCOUNT बनाकर वहाँ पर उसे क्रॉस चेक कर सकते हैं। तो बेसिकली अभी तक आपको समझ में आ रहा होगा कि पहला मेथड में एक BRANCH ACCOUNT आपको बनाना आना चाहिए अच्छे से। उसके बाद आता है stock and debtor system. Stock and debtor system का यूज़ कब किया जाता है? जब आपका ब्रांच टर्नओवर जो है सफिशिएंटली बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, ब्रांच का टर्नओवर बहुत ज़्यादा है, ब्रांच क्रेडिट भी सेल कर रहा है, कैश सेल भी कर रहा है, तो एक अल्टरनेटिव मेथड जो है आप यहाँ पे अडॉप्ट करते हैं जिसका नाम यहाँ पे है stock and debtor system. Stock and debtor system में क्या रहता है, आपको खाली ओपनिंग अकाउंट तो यहाँ BRANCH ACCOUNT तो नहीं बनाना होता, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, आपको सेपरेट अकाउंट, सारे अकाउंट्स बनाने होते हैं, बस इसमें ये डिफरेंस है तीसरे मेथड में। यहाँ पे क्या होगा, सभी इंडिविजुअल अकाउंट बनेंगे, जैसे ब्रांच स्टॉक अकाउंट बनेगा, ब्रांच डेटर्स अकाउंट आपका बनेगा इसके अंदर, तो स्टॉक की एंट्री सारी स्टॉक अकाउंट में, डेटर्स की डेटर्स में, ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट बनता है, ब्रांच एक्सपेंस अकाउंट बनता है, branch profit and loss account बनता है। जस्ट इसमें भी वही है कि आपका जो प्रॉफिट एंड लॉस का जो प्रॉफिट होगा उसका आंसर और सेम BRANCH ACCOUNT का जो आंसर है प्रॉफिट एंड लॉस का वो सेम रहेगा। इसमें डिफरेंस ये है कि इसमें आपके तीन चार अकाउंट्स बनते हैं, पहले वाले में सिर्फ एक ही अकाउंट बनता है, दूसरे मेथड में trading profit and loss account बनता है, और इस मेथड के अंदर आपके ये चार अकाउंट जो मैंने अभी बताए हैं, पांच अकाउंट जो आपके हैं बनते हैं, branch stock account, debtors account, same branch adjustment account, branch expense account, branch profit and loss account. तो ये आपका थर्ड मेथड है। तो इसमें आप इस तरीके से वर्क कर सकते हैं। उसके बाद जो लास्ट मेथड है वो तो सिंपल है, उसमें तो आपने होलसेल और रिटेल प्राइस प्रॉफिट के अकॉर्डिंग आपने रिकॉर्डिंग करनी है, तो उसमें तो होलसेल प्राइस दिया होगा आपको, रिटेल प्राइस दिया होगा, जस्ट वो कन्वर्जन करना है। उस तरीके से आप कोई भी मेथड यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। Trading profit and loss account basically वहाँ पे अप्लाई किया जाता है, तो उसके अंदर आप जो है वैल्यूज़ को कन्वर्ट कर सकते हैं। जो हेड ऑफिस है वो किस वैल्यू पे भेज रहा है, आपका जो ब्रांच है वो किस वैल्यू पे सेल कर रहा है, तो उस तरीके से उस मेथड को भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो बेसिकली ये आपके चार मेथड से डिपेंडेंट में, और इन चार मेथड्स को ही आपने करना है। और कोई दिक्कत अगर आपको आती है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, मुझे मेल भी कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको मैं अपनी Email id भी आपको बता दूंगा। और कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे मेल करके भी अपनी प्रॉब्लम्स को पूछ सकते हैं और मैं उस पर भी वीडियो आपकी बना दूंगा। और प्लीज़ इस इन्फॉर्मेशन, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी टॉपिक आपको कॉमर्स में अगर समझना है तो आप मुझे मेल कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में भी आप लिख सकते हैं। उस पर जो है आपको नेक्स्ट वीडियो जो है मैं बनाकर आपको, अ, दे दूंगा, जिससे आप इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच जाएगी, नॉलेज आपकी, अ, गेन होगी। तो इस तरीके से, तो इसलिए इस वीडियो को भी देखें और इसको प्लीज़ शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल पे मिलती रहेगी आपके सब्जेक्ट के रिगार्डिंग, कॉमर्स सब्जेक्ट के रिगार्डिंग। तो कोई भी सब्जेक्ट आपका हो, आप उसके रिगार्डिंग मेरे से आप अपनी, अ, डिस्कशन कर सकते हैं। आप उसके रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम है तो वो आप हमसे शेयर कर सकते हैं, तो आपको इस चैनल पे उसका सोल्यूशन जो है वो मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही है, thank you.